Hello friends, welcome to my channel. आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए गेहूं के आटे से बनने वाली बहुत टेस्टी मिठाई। तो चलिए बनाते हैं। तो मैंने डेढ़ कप गेहूं का आटा लिया है। ये मैंने थोड़े से तिल डाले हैं इसके अंदर, थोड़ी सी मैंने इलायची डाली है और दो स्पून मैंने इसके अंदर घी डाला है। अब हम इन सबको अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। ये सारा मिश्रण अच्छी तरह मिक्स हो गया। अब हम इसके अंदर थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसको अच्छी तरह गूंद लेंगे। इसको थोड़ा टाइट ही रखना है, तो मैंने थोड़ा पानी और डाल दिया। गूंद तो मैंने इसको गूंद कर तैयार कर लिया है। थोड़ा सा मैं इसके ऊपर घी लगाकर अब हम इसको रेस्ट के लिए रख देंगे दस या पंद्रह मिनट के लिए। मैंने ढक लगा के इसको रेस्ट के लिए रख दिया। अब हम इसकी चाशनी बनाते हैं। तो मैंने एक कप चीनी ली है और एक कप ही मैंने इसके अंदर पानी डाला है। चाशनी हमारी बन रही है, तब तक मैंने मैंने गेहूं का आटा लिया है कटोरी में, उसके अंदर मैंने घी डालकर इसको एक, एक पेस्ट जैसा बना लिया है। और आटा हमारा सेट हो गया, तो उसको हम एक बार और गूंद लेते हैं। अब हम इसकी लंबी लंबी लोई बनाएंगे। अब इसके छोटे छोटे पेड़े काट लेंगे। तो मैंने ये पेड़े काट लिए। अब हम इसको बेलेंगे, एक रोटी की तरह इसको बेल लेंगे। इसकी हमें रोटी बनानी है। तो मैंने ये तो मैंने एक रोटी बेल ली है। अब हम ऐसे दूसरी रोटी और बेलेंगे।
तो ये दूसरी भी बेल दी, ये तीसरी भी, ये तीसरी रोटी भी बेल दी मैंने और ये चौथी भी बेल दी। तो आज हम इस मिठाई को चार लेयर की बनाएंगे। तो अब इसके ऊपर थोड़ा सा जो हमने पेस्ट बनाया था घी का वो इसके ऊपर लगा लेंगे और फिर एक एक करके ये रोटी इसके ऊपर लगा लेंगे। तो मैंने ये ऐसे करके ये रोटी इसके ऊपर लगा ली, सारी रोटियां ऐसे लगा ली। और इसको थोड़ा सा और बेल लेंगे जिससे ये सारी चिपक जाए। मैं इसका रोल बना दूंगी और रोल हमें थोड़ा टाइट ही बनाना है, नहीं तो ये बीच में खुल जाएगी। तो मैंने ये रोल बना दिए और इसके छोटे छोटे पेड़े काट लेंगे। तो मैंने ये पेड़े काट लिए। अब इसको उठा के थोड़ा सा हाथ से ऐसे दबा देंगे जिससे ये खुले ना करके ये हम सारे पेड़ों को हम ऐसे दबा के तैयार कर लेंगे। अब मैंने इस पे मैंने कढ़ाई चढ़ाई है, तेल हमारा गर्म हो गया तो मैंने इसके अंदर एक एक करके ये डाल दी है। इसको हम इसके अंदर तल लेंगे। तो अब ये हमारी गोल्डन ब्राउन हो गई, एकदम कुरकुरी हो गई। तो अब हम इसको बाहर निकाल देंगे और जो हमने चाशनी बनाई थी और ये सारी इसके अंदर डाल देंगे। और हाँ, चाशनी मैंने एक तार की बनाई है जो इसके अंदर रिकॉर्ड नहीं हुई। तो मैंने ये सारी चाशनी में डाल दी। हम थोड़ी देर के लिए हम इसको इसी में जो दूसरे बचे हुए हैं आटे की उसके भी हमने ये बना के पेड़े और कढ़ाई में डाल दिए। इसको भी हम तल लेते हैं। तो मैंने एकदम धीमी आंच में धीमी आंच करके इसको तल लिया। तो ये अब हमारे चाशनी में अच्छी तरह मिक्स हो गई। तो अब हम इसको बाहर निकाल देंगे।
अब हम एक प्लेट में इसको बाहर निकाल लेंगे। तो मैंने ये सारी प्लेट में निकाल ली है। तो ये मिठाई दिखने में कितनी अच्छी लग रही है और खाने में भी बहुत टेस्टी है। और आप एक बार ज़रूर ट्राई करना। मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। और थोड़े से मैंने इस पर कटे हुए पिस्ते लगा लिए। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ।